यूपी के लखीमपुर खीरी में आज झगड़ा हो गया, जिसमें काले कोट वाले लोग सफेद कुर्ते वालों पर भारी पड़ गए। चुनाव में धांधली की खबर पर विधायक योगेश वर्मा पूरे लाव लश्कर के साथ पहुंचे थे, लेकिन वहां वकीलों के एक गुट ने उन पर हमला बोल दिया।
पुलिस सुरक्षा के बीच सफेद कुर्ता और पायजामे में दिख रहे शख्स लखीमपुर सदर से BJP विधायक योगेश वर्मा। विधायक जी के सामने सफेद कमीज और काली पैंट में आधम के जनाब हैं जिला बार एसोसिएशन के अध्यक्ष अवधेश सिंह। पुलिस वालों के साथ आ रहे विधायक योगेश वर्मा की सामने से आ रहे अवधेश सिंह से बहस हुई, तभी बार एसोसिएशन अध्यक्ष ने लपक कर विधायक जी के गाल पर तमाचा जड़ दिया। पुलिस वाले अभी मामला कंट्रोल कर पाते और विधायक जी के समर्थकों को कुछ समझ आता, इसके पहले ही वकील साहब के समर्थक भी पीछे से विधायक जी पर टूट पड़े। यह मामला कोऑपरेटिव बैंक के चुनाव से जुड़ा है। कोऑपरेटिव बैंक की मौजूदा अध्यक्ष पुष्पा सिंह विधायक की पिटाई करने वाले अवधेश सिंह की पत्नी है। दूसरा गुट विधायक योगेश वर्मा से जुड़ा है। आरोप लगे कि अवधेश सिंह का गुट विधायक के समर्थकों को पर्चा तक नहीं भरने दे रहा। इसी के खिलाफ BJP विधायक योगेश वर्मा कोऑपरेटिव बैंक पहुंचे, लेकिन वकीलों का गुट उन पर भारी पड़ गया।
राजू अग्रवाल से पुष्पा सिंह और पुष्पा सिंह के हस्बैंड अवधेश सिंह अधिवक्ता संघ के अध्यक्ष, यानी अधिवक्ता संघ के अध्यक्ष इस तरीके की गुंडई कर रहे थे कि आज उन्होंने भी मेरे ऊपर हाथ उठाने की कोशिश की। वो उनके गुंडे, जितने भी गुंडे थे उनके सारे, वो सब के सब, और उसमें एक इमरान लड़का है जिसने पीछे से हमारे ऊपर वार किया है, उसके खिलाफ मैं कार्रवाई करूंगा और जिन जिन लोगों ने इस तरीके की हरकत की उन उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
BJP विधायक योगेश वर्मा भले ही अपने हमलावरों के खिलाफ कड़ी कानूनी कार्रवाई की बात कर रहे हैं, लेकिन जिस वक्त उन पर वकीलों के गुट ने हमला किया उस वक्त करीब दो दर्जन से ज्यादा पुलिसकर्मी मौके पर ही मौजूद थे। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि उसी वक्त अगर पुलिस मुस्तैद रहती तो विधायक जी पिटाई से बच जाते।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।